आत्मज्ञान, खुद का ज्ञान, खुद को जानना दुख की शुरुआत है और दुख का अंत भी है। और खुद को न जानकर आप हर तरह की चाल चल लोगे, फिर भी दुख का अंत नहीं होगा। जो मस्तिष्क दुख में है वह बीमार है, वह विकृत मस्तिष्क है। एक दिन के लिए भी अगर ये दुख में रहा तो भी यह बीमार मस्तिष्क है, विकृत है। और खुद को जानकर दुख का अंत होने के बाद फिर आपको पता चलेगा कि वो असाधारण अवस्था क्या है जिसमें प्रेम है, मृत्यु है, मरना और निर्माण है, उत्पत्ति। मुझे नहीं पता कि आपने इसे कभी देखा या नहीं कि कैसे ये तीनों साथ साथ चलते हैं। हम निर्माण की बात कर रहे हैं, उत्पत्ति की, किसी चीज की निर्मिति की नहीं, किसी आविष्कार की नहीं। आप उस निर्माण की अवस्था में आ ही नहीं सकते जब तक आप खुद को नहीं जान लेते। जब तक आप खुद को नहीं जानते तब तक वह प्रेम आ ही नहीं सकता। वह नफरत है, मजा है, तड़प है, शंका है, कड़वाहट है, जलन है। इन सब का प्रेम से कोई लेना देना नहीं। जिस इंसान में जलन है उसे प्रेम का कोई पता नहीं। और जब तक आप प्रेम को नहीं जानते तब तक मृत्यु क्या है आपको कभी पता नहीं चलेगा। आप सिर्फ दूसरों को मरते देखोगे और डरोगे, पर कभी मृत्यु के असाधारण स्वभाव को, उसकी सुंदरता को नहीं जान सकोगे। और प्रेम और मृत्यु के इस स्थिति में, इस अवस्था में आए बिना निर्माण को आप नहीं जान सकते। और जब वह ऐसी अवस्था होती है जिसे समझ गया है, जिसने खुद को पूरी तरह से जान लिया है, फिर वह प्रेम, मृत्यु और निर्माण है। और उसके परे किसी शब्द को, किसी चिन्ह को, अभिव्यक्ति को जगह नहीं है, उसका कोई अर्थ नहीं है।
एक बार बोलने वाले की मुलाकात लेने के लिए एक बड़ा प्रसिद्ध famous guru आया। वो आकर मेरे सामने झुके, मेरे पैर छुए इत्यादि। उन्होंने कहा कि आप गुरुओं के गुरु हैं, आप सही है, जो आप कहते हैं उसे जीते भी है। और उन्होंने कहा, मैं भी एक गुरु हूँ, मेरे बहुत से अनुयायी हैं, शिष्य है। मैंने एक से शुरुआत की और अब मेरे पास हजारों है, पश्चिम में और पूर्व में भी, खास करके पश्चिम में। अब परिस्थिति ऐसी हो गई कि अभी ना ही मैं उन्हें छोड़ सकता हूँ और ना ही वे मुझे छोड़ सकते हैं। जरा इसे ध्यान से सुनिए, देखिए कि क्या हो रहा है। अनुयायी शिष्य गुरु को स्थापित करता है और गुरु शिष्यों को स्थापित करता है, और अब मैं उन्हें छोड़ नहीं सकता। और इसी तरह आध्यात्मिक दुनिया में अधिकार, शासन स्थापित होता है। क्या आपको इसका खतरा दिखाई देता है? जहां पर भी हृदय के, मस्तिष्क के क्षेत्र में अधिकारी है, वह प्रेम नहीं है, वह गहरी करुणा का, प्रेम का भाव नहीं है। और कौन सत्य बोल रहा है, कौन सच बोल रहा है, उसे खोजने के लिए सत्य की खोज मत करो, पर सवाल पूछो, क्योंकि सत्य कुछ ऐसा नहीं है जो गुजर जाए, मिल जाए। सत्य केवल तभी आता है जब मस्तिष्क पूरी तरह से इन सब से आजाद होता है। तब आपका प्रेम गुरु या परिवार के लिए नहीं होता, किसी उद्धारकर्ता या मुक्तिदाता के लिए नहीं, बिना उद्देश्य के प्रेम होता है। जिस कारण जब भी वह कार्य में होता है तब उसमें बुद्धि शामिल होती है। उसका कर्म बुद्धि के द्वारा होता है। सत्य को किसी दूसरे से खरीदा नहीं जा सकता। हम कहते हैं कि हमें खुद ही प्रकाशित होना होगा, खुद ही प्रकाशमान होना होगा। भारत में यह बहुत प्रसिद्ध पुरानी कहावत है और वो केवल इसे दोहराते रहते हैं। हम सब बड़े आसानी से धोखा खा जाते हैं, उल्लू बन जाते हैं। वही समस्या है। हम सबको छोटे से लेकर तो बूढ़ों तक हमें कुछ ना कुछ चाहिए।
छोटे बच्चों के लिए दुनिया बड़ी क्रूर है। जिस तरह से पुरानी पीढ़ियों ने दुनिया का हाल करके रखा है, इसमें बच्चों के लिए कोई जगह नहीं। बच्चे खो चुके हैं, इसलिए वे ड्रग्स, शराब और कई तरह की चीज़ें चल रही है। वो भारत जाते हैं ताकि उन्हें कोई बताए कि उन्हें करना क्या है, ताकि वे उन पर विश्वास कर सके। और आप कम उम्र में ही वहाँ जाते हो, एकदम ऊर्जा से भरे, ताज़े। और वहाँ के guru भी आपको ऐसी भावना देते हैं कि वो आपकी देखभाल करेंगे, आप पर ध्यान देंगे, आपको सुरक्षा देंगे, दिशा देंगे। यही आप चाहते हैं, जो आपको अपने माता-पिता से, पुरोहितों से, मनोवैज्ञानिक इत्यादि से नहीं मिल पाया। स्थानिक धर्मगुरु, मनोचिकित्सक, मनोवैज्ञानिक सब उलझन में उलझे हैं। तो फिर आप इस भयानक देश में जाते हो जो कि है भारत, और वहाँ फंस जाते हो। वहाँ हजारों है और वे सब खोज में हैं, पाना चाहते हैं कोई जो उन्हें सुरक्षा दे, उनसे कहे कि मैं तुम्हारी जिम्मेदारी लेता हूँ, ये करिए, वो करिए। वह आप जो आपको पसंद हो आप कर सकते हैं। वह शराब है, संभोग और बाकी सब। और पुरानी पीढ़ी भी इसी तरह होकर गई, थोड़ी उनमें जटिलता थी, पर वे दोनों, अभी की पीढ़ी और पुरानी पीढ़ी, दोनों एक ही है। ये पूरी दुनिया में हो रहा है। तो कोई भी दूसरे को प्रकाशित नहीं कर सकता, दिशा नहीं दे सकता। केवल आपको ही खुद खुद से ही प्रकाशित होना होगा। प्रकाश आपको दिया नहीं जा सकता, इसलिए आपको भयंकर रूप से अकेले ही खड़ा होना होगा, जिसके लिए हम सब डरते हैं, पुरानी और नई पीढ़ी भी। अगर आपका संबंध किसी संस्था इत्यादि से है, किसी से भी है, अगर आप किसी का भी अनुसरण करते हो तो आप भ्रष्ट हो चुके हो, भ्रष्टाचार में उतर चुके हो। अगर आपको ये बात पूरी गहराई से समझ आ गई, आंखों में आंसू होते हुए, समझ रहे हो, वह कोई शिक्षक नहीं है, कोई guru नहीं, केवल आप है, एक इंसान जो इस दुनिया में जी रहा है।
इस समाज में जो समाज उसने खुद ने, यानी आपने खुद ने ही निर्मित किया है। और अगर आप खुद अपने आप में कुछ नहीं करते तो कुछ नहीं हो सकता। समाज आपकी कोई मदद नहीं कर सकता, बल्कि समाज चाहता है कि आप जैसे हो वैसे ही बने रहो। क्या आपको ये सब समझ आता है?